और अब फटाफट एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पार दली के सीएम अर्विंद केज्रिवाल रिपस्ट्रियना कैम्प में हिस्सा लेने के बाद सनिवार को पहली बाल जुनता से मुखातित हुए केज्रिवाल ने बिना पियम मोदी का नाम लिए उन पर निश्वाना साधा दली सीएम ने कहा जनता के काम करने के लिए उंगली ठेड़ी का नूप पड़ती है उपर बड़े बड़े गुंडे बैटे हैं जहां सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगी नजफगर के एक है डाबर गाउं में लोगों को संबोधित करते हुए केज्रिवाल ने हाई कोट सेफ राज़े पाल और दिल्ली सरकार के बीच अथिकारों की लड़ाई लड़ने के मामले पर सफाई दी उन्होंने कहा जब हर्याना में वोटर्स की कीमत कम नहीं है तो फिर दिल्ली में वोटर्स की कीमत कम कैसे हो सकती है दिली तो देश की रागधानी है अर्विन के जरिवान एक बार किर दिली को पूर्न रागजय का दर्जा देनी को अब मुद्दा उठाया उन्होंने कहा कि ये आम आदमी की मांग है इसे पूरा क्या जाना चाहिए तीन दिन के भारत दोरे पर आये चीनी विदेश मंत्री वांग ई ने शुनिवार को प्रधान मंत्री नदेंदर मोदी के घर पर उनसे मुलाकात की साथी विदेश मंत्री शिश्म स्वराग भी वांग जी और चीन से आय प्रतिनीधी मंदल के साथ मुलाकात कर तमाम शेत्री और दीपक्ष मुद्व पर बातशीत की है वांग जी ने शुकरवार को गोवा से अपनी आत्रा शुरू की जहां अक्टूबर में होने वाले आट पे ब्रिक्स शिक्ष समेलन में चीनी राश्यपती शीचिन पिंग भी हिस्सा लेंगे गौड तलब है कि शुकरवार की साम वांगी के आगमन पर चीनी समाचार एजनसी सिन हुआ ने भारत और चीन को प्रतिस पर भी नहीं बलकि साज़दार करार देते हुए कहा कि दोनों ही देशों को अपनी असेहमतियों को नियंतरन में रखने के लिए मिल कार काम करना चाहिए चीनी एजनसी ने इस बात पर भी जोर दिया था कि भारत को NSD में प्रवेश नहीं मिलने का ठिकरा चीन पर ना खोड़ा जाए बीजेपी अध्याक्षामित शान शनिवार को यूपी में एक जन सभा को संबोधित करते हुए कहा कि जब तक उत्रप्रदेश का विकास नहीं होगा देश का विकास संभव नहीं है उन्होंने सवालिया लहजे में कहा कि अगर प्रदेश में BSP और SP जैसी पातियां सत्ता में आएंगी तो प्रदेश का विकास होगा उन्होंने कहा कि क्या आपको 24 घंडे बिजली मिलेगी क्या बुलन शहर जैसी घटनाओं पर अंकुष लगेगा उन्होंने अपने भाशन में कॉंग्रिस पर भी जमकनी सानसादा बीजेपी पूरे देश में तरंगा यात्रा निकाल रही है इसी के तहट उन्होंने काकोरी में आजादी सत्तर याद करू कुर्बानी कारिक्रम में भाग लिया करिक्रम के बाद अमिच्षा निसानसद को सलके शोर के आवाज पर दोपहर का बोजन किया इस भोज में बड़ी संक्रा में दलितों को आमंतृत किया गया है इसे एक तरह से दलित उस्पीरन की बड़ती घटनाओं के बीजेपी का डामेज कंट्रूल माना जा रहा है पर विजे माले के खिलाफ एक के जज़ किया है उलेकनियों हैं कि 9,431 करोड के लोन की वीकवरी के लिए बैंग को द्वारा सुप्रीम पोर्ट का दरवाज आखट खटाए जाने के बाद विजे माले अबीते दो मार्च को देश छोड का लंजन के लिए रवाना हो गयते राश्ट्रपती की बेटी शर्मिष्ठा मुखर जी को फेस्बुक अकाउंट पर अशलील मेसेज भेजा गया है शर्मिष्ठा ने खुद उस शक्स का ना सिर्फ नाम बलकि प्रोफाइल पोटो के साथ उस मेसेज के स्क्रीन शॉट को फेस्बुक पर श्रेप गया है उन्होंने हिम्मत लिखाते हुए ये भी लिखा है कि मैं चाती तो अशलील भेजने वाले को सिर्फ ब्लॉक कर चुप बैख चाती लेकिन फिर मैंने सोचा ऐसे इंसान का नाम दुनिया के सामने लाना जरूरी है ताकि वो किसी और के साथ इस तरह की हर्कत ना करे उन्होंने फेस्बुक पर पोस्ट किया है कि पार्था मंदल नाम का ये इंसान मुझे अश्कील संदेश भेज रहा है मैं मजबूती से ये सोचती हूँ कि ऐसे लोगों को जनिता के बीच लाना चाहिए और बेज़ती करनी चाहिए मेरी गुजारिश है कि आप सभी इस पोस्ट को ज़्याद से ज़्याद से शेयर करे और हर शेयर में उसे भी टैल करे ताकि वे फिर कभी इस तरह का काम करने की सोचे भी नहीं बलन शेहर रेप केस की नावालिक पीडिता ने समाजवादी पार्टी के वरिश नेता आजम खान के बयान के खिलाफ सुप्रीम कोट का दर्वाज खट खिटाया है पीडिता ने आजम खान और दोशी पुलिस अधिकारियों के खिलाफ रात्मी की दर्श करने की मांगी है पीडिता ने मांगी है कि केस को दिल्ली स्थानन्तृत कर दिया जाए उन्होंने ये भी मांग की है कि अदालत की निगरानी में मामले की जाच हो और पीड़ित नावालिक हो स्कूली शिक्षा, सुरक्षा और पुनर्वास उपलब कराया जाए पांकलाव है कि सफा नेता आजम खान ने ये बयान दे दिया था कि हमें ये जाच करने चाहिए कि कही ये घटना विपक्ष की साज़िश तो नहीं है उन्होंने कहा था कि इस घटना के ज़रिये सरकार को बदनाम करने की साज़िश की जा सकती है मुखे मंतरी अकिलेश यादव ने भी सरकार के इस बयान का समर्थन नहीं किया था पांकलाव है कि उनका देश परमानों परेक्षन पर भारत के साथ समझाता करने को तयार है कधान मंतरी के विदेश मामलों के सलहकार सर्थाज अजीज ने कहा हमने आगी के परेक्षनों को लेकर एक पक्षिय पावन्धी घोशिती है पाकिस्तान अपने एक पक्षिय रोख भारत के एदसाथ भिपक्ष समझाते में बदलने पर विचार करने को तयार है पिछले सफ़ता हुए राज्डियोतों के सम्मेलन के बारे में मीडिया को बताते हुए अजीज ने कहा कि बैठक में ये बात सामने आए कि पाशिसान निरंतर रूप से सीजी बीजी का समर्थन करता रहा है और वर्ष 1906 में संयुक्त राष्ट्र महसभा द्वारा इसे सीकार किये जाने उनके वक्त भी इसके पक्ष में मत दिया था रियल स्टेट कंपणी युनिटेक लिमिटेट ने शुकरवार को सुप्रीम पोर्ट से कहा कि वनौईड और गुर्गाओं की देरी से चल रही दो परियोजनाओं में फ्लैट खरीदारों को पैसा नहीं लोटा सकती युनिटेक की ओर से पेश वरिष्ट अधिवक्ता अभिशेक मनुसिंगी ने नयमूर्ती दीपक मिश्वा तथा नयमूर्ती युयू ललत की पीट के समक्ष कहा हमारे पास पैसा नहीं है कि उन्हें बिल्डर्स पे कितना पैसा लेना है भारती समुदाय में लापता विमान की खोज के लिए अब तक कि सबसे गहन अभियान में अब तक मिली नाकामी के बावजूद अब आश्वा जगी है कि 22 जुलाई खोला पता हुए वायू सेना के विमान का किसी भी तरह का मलबा समुद्र में तैरता मिल सकेगा हाला कि अभियान की निगरानी कर रहे नौ सेना के वरिष्ठ अतिकारियों का कहना है कि अभियान एक नए चरण में पहुँच गया है जिसके तहट अब समुद्र के तल में विमान के अब शेशो को ढूनने की कोशिश की जा रही है बायू सेना के परिवहन विमान ए N32 पर 39 लोग सवा थे जब इसने खराब मौसम के बावजू चेन्नाई से पोर्ट ब्रेयर के लिए उरान भरी थी और थोड़ी की देर बाद आपदा का फोई सिगनल दिये बिना ही गायब हो गया पिछले करीब तीन हफ्तों में विमानों ने हजार भंटे से जादा की उरान भरी है एक समय तो लापता विमान की तलाश में 28 जहाज और एक पंडू भी को भी लगाया गया था इस ज़रान बंगाल की खाड़ी के जिस बड़े इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है अमेरिका के रिपॉब्लिकन पार्टी के राश्ट्र पती पत के प्रत्याशी डॉनल्ड स्रम्प, राश्ट्र पती वराक उबामा और डिमोकरिटिफ पार्टी के राश्ट्र पती पत की प्रत्याशी हिलेरी क्लिंटन को इसलाम स्टेट का ये संस्तापक परार देने के आठ नवेंबर को होने वाले आम चनाव में ट्रम्प तीन महतपूर्ण राज्यों में अपना अधार खोते जा रहे हैं वाल स्रीट जॉर्नल और NBC के ज़ारी सर्वेक्षन के मताबिक निरनायक राज्यों में ट्रम्प का समर्थन घटता जा रहा है जन संक्या के कारण राश्ट्रपती चनाव में ये तीनों राज्यों निरनायक धुमी का अदा करेंगे उधर ट्रम्प की रिपब्लिकन पार्टी अपने उमीदवार के पक्ष में एकता बनाने की कोशिश में जुटी थी है हाला कि अपने बायानों को लेकर ट्रम्प की आलोच नाखोती रहती है पूर्व होकी खिलारी धनराज पलाई ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि रियों में विजे गोयल को कौन जानता है उन्होंने ये खुर्सा उस हबर पर दर्फ्राया जिसमें बताया गया था कि भार्तिय खिल मंत्री विजे गोयल के उलम्पिक के नियमों को तोड़ने की वज़ा से अंतराश्च्य उलम्पिक समिती नराज है पिलई ने कहा कि भारत में लोग उन्हें काफी नियत्व देते हैं लेकिन उलम्पिक में ऐसा नहीं होगा बुदवार को आयोजकों ने धम की दी थी कि वो गोयल का एक्राडिकेशन ब्रत कर देंगे उनका आरोप था कि मंतरी और उनके साथ चलने वाले लोग प्रतिबंधित शेत्रों में भी जा रहे हैं रियो उलम्पिक आयजक समिती के वैनेजर सरहा पीटरसन ने भारती उलम्पिक प्रमुख को चिठी लिखकर ये बात कही चिठी में उन्होंने चेतावनी की बात मंतरी को बताने के लिए भी कहा चिठी में ये आरोप लगाया गया है कि मंतरी के साथ जो लोग है वे काफी आफ्रमप और हसभ्य है दुनिया के सरवशेष्ट फुटबॉल खिलाडियों में शुमा लियोनल मैसी ने अब कहा कि वै अपने देश से प्यार की वज़ा से राश्च्री टीम में वापसी करेंगे पिछले दिनों बेहत प्रतिष्टित कोपा अमारिका टूर्नामेंट के फाइनल में खरा प्रदर्शन के बाद उन्होंने अपने देश अंतराश्चे फुटबॉल से सन्यास की घोष्ट ना की थी इस दिगज फुटबॉल खिलाडी की प्रबंधन कंपनी की और से शुकरवार को एक बयान जारी किया गया है इसे मेसी ने कहा मैंने सन्यास के बारे में गंभीता से सोचा लेकिन अपने देश और इस जर्सी के लिए मेरा प्यार बहुत ज्यादा है कई फैंज उनसे सन्यास के फैसले को वापस लेने के लिए गुहार लगा रहे थे औरजिंटीना के राष्टपती मोरिसिया, मेक्रीक और मेसी के आइडिल डियोगो मेरा जोना ने भी उनसे अपने फैसले पर दोबारा विचार करने की गुजारिश की थी इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही मेक्री टीवी से, नमस्कार